फेसबुक लाइव करने का रीज़न ये है कि लास्ट ईयर हमने पहला फेसबुक लाइव किया था, जिस समय कोरोना की कोई गाइडलाइंस नहीं थी, कोई ट्रीटमेंट समझ में नहीं आ रहा था किसी को। सभी लोग इस असमंजस में थे कि पता नहीं कुछ हो सकता है कि नहीं, ट्रीटमेंट कहाँ से शुरू करें, क्या आयुर्वेदिक प्रोटोकॉल्स हों, मेडिसिन्स आयुर्वेदिक दी जा सकती हैं कि नहीं दी जा सकती हैं। बहुत सारा कन्फ्यूज़न था उस समय। उस समय पहला लाइव करके गाइडलाइंस जारी मैंने की थी, जो सिर्फ प्रिवेंटिव के लिए नहीं थी, क्योंकि मेरा काम जैसा आप लोग जानते हैं इमरजेंसी के लिए होता है। तो उसी एरा में आज फिर से उस समय जो हमने किया था कि इमरजेंसी केसेस को कैसे डील किया जाए, या उस समय हमने जो फोर ग्रेडेड फोर लेवल्स बनाए थे, बताए थे, उसी के अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट बताया था। और वो पूरे भारत में उत्तर से लेके साउथ तक, दक्षिण तक, महाराष्ट्र में सभी जगह पे सभी चिकित्सकों ने उसका बहुत उपयोग किया, बहुत सारे अच्छे फीडबैक दिए और बहुत सारे चिकित्सकों ने उस गाइडलाइन को प्रयोग करके अपने अपने पेशेंट्स को ठीक किया, चाहे वो आईसीयू में हो, चाहे वो वेंटिलेटर पर हो, चाहे वो ऑक्सीजन पर हो या फाइब्रोसिस के केसेस हो। बहुत अच्छा उसका प्रतिसाद मिला, रिज़ल्ट मिला और आप सभी लोगों ने उसका उपयोग किया। यही मेरा उद्देश्य था कि अधिकतर चिकित्सक इसका उपयोग करें। इसी की कड़ी में आज हम दूसरा लाइव कर रहे हैं, क्योंकि एक साल पहले हमने किया था लगभग। तो इस बार आप लोग देख ही रहे हैं कि इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से फैल रहा है। सेकेंड वेव बोलें जिसको हम यदि तो, या थर्ड वेव बोलें तो उसमें इन्फेक्शन की गति बहुत तेज़ है फैलने की। इन्फेक्शन तेज़ी से फैल रहा है, लोग इन्फेक्टेड भी हो रहे हैं और कॉम्प्लिकेशन भी देखने को ज़्यादा मिल रहे हैं। मुद्दे की बात यह है कि मुझे लगेगा थोड़ी देर बाद, अभी ले लो। और बात यह है कि अब आज की स्थिति में कोरोना की स्थिति क्या है और हम इसको किस रूप में देखें और इसके लिए हमें कुछ ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल चेंज करने की आवश्यकता है क्या, क्योंकि बहुत सारे स्ट्रेंस म्यूटेशंस म्यूटेशंस हुए हैं और स्ट्रेंस में बदलाव आए हैं, कुछ तो खुद पूर्ण रूप से बदल गए हैं, तो वो भी एक डाउट है कि क्या किया जाए इसके लिए। तो ayurveda इसमें किस तरीके से सोचता है। बाकी आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस होंगे आप लोग छोड़ते जाइए, हम बाद में क्वेश्चंस भी लेंगे और कोशिश करेंगे हर क्वेश्चंस का प्रॉपर आंसर देने की कोशिश करेंगे।
तो सबसे पहले तो जो मैंने बताया कि अभी जो एक पैनिकनेस फिर से दो दो हज़ार बीस में थी, वो फिर से 2021 में आई है। 2020 जब गया तो सब लोगों को लगा कि अब तो वही चलो बच गए, जिनको हुआ हुआ, जिनको नहीं हुआ नहीं हुआ वो बच गए हैं, अब सब ठीक होने वाला है। तो लेकिन फिर से 2021 में ये सेकेंड वेव आने की पूरी उम्मीद थी और वो आई है। हम लोगों को भी पता था कि ये आने ही वाली है। तो इसके लिए अब क्या, सबसे पहले तो लोग पैनिक बहुत है। मैंने देखा कि लोग मुझे कॉल कर रहे हैं और लाइव आने का ये भी उद्देश्य है कि लोग पैनिक ना हो, ये कैसे मैं उनको समझाऊं, क्योंकि हर आदमी को समझाना बड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि इतने कॉल्स, इतने लोगों को मैनेज करना इजी नहीं होता है। और इम्पोर्टेंट बात कि मैं देख रहा हूँ कि चिकित्सक जो हैं आ, वो लोग भी बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा इरिटेबल इरिटेशन में आ रहे हैं, उनको पता नहीं कन्फ्यूज़न हो जाता है और बहुत ज़्यादा विषाद करने लगते हैं। ayurved ने और ये किसी भी रोग के लिए बताया जाता है कि विषादो रोग विवर्धना नाम। तो मैं सबसे पहले सब लोगों से बोल रहा हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम डॉक्टर्स हैं या जो लोग डॉक्टर्स यहाँ देख रहे हैं तो उनको corona नहीं होगा या सिर्फ पेशेंट को हो रहा है उन्हीं को समझाना है, क्योंकि डॉक्टर्स को ज़्यादा जानकारी होती है तो और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि पता नहीं आ, क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या what to do what to do not, क्या सही है क्या गलत है, समझ से बाहर हो जाता है। तो उस कड़ी में सबसे पहले तो ये समझना है कि कोविड हुआ है, उसके जो लक्षण आ रहे हैं, यदि आपने टेस्ट कराया पॉजिटिव है तो पैनिक होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है और डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अभी मैं देख रहा हूँ मीडिया में और लोग भी जो है बता रहे हैं कि डर, लोग डर नहीं रहे हैं इसलिए ज़्यादा फैल रहा है। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, बात गलत है। डरने का मतलब ये नहीं है कि बीमारी हो रही है या हो जाएगी तो आप डरना शुरू कर देंगे तो ठीक हो जाएंगे या आप बच जाएंगे उससे। नहीं, अब बचने की स्थिति से हम बचने वाली स्थिति में है ही नहीं है। हम बचने की स्थिति में पहले थे, आ, दो महीने पहले या एक महीने पहले प्रयास किए जा सकते थे प्रिवेंशन के लिए, लेकिन अब तो ये है कि हो गया है। अभी आप देखिए कि लास्ट ईयर जो केसेस जुलाई अगस्त में आए थे इतने, वो अभी नाइन्टी थाउजेंड क्रॉस कर गए हैं। तो बात समझने की ये है कि आ, डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। यदि आपको कोई लक्षण ऐसे दिख रहे हैं कि सर्दी है, जुकाम है, गले में खराश है, बुखार आना, ऐसे कोई भी लक्षण दिख रहे हैं तो पैनिक मत होइए। सबसे पहले आ, अपने आप को आइसोलेट कर लीजिए। आइसोलेट करने के बाद में यदि आपको टेस्ट का टेस्ट जा टेस्ट का सेंस जा रहा है या स्मेल सेंस जा रहा है तो लगभग कंफर्मेशन हो ही जाता है कि आपको कोविड के लक्षण हैं या कोविड हो गया है। फिर भी आप उसको टेस्ट कर सकते हैं, एंटीजन से कर सकते हैं, R T P C R से करा सकते हैं, और नहीं भी कराते हैं तो भी आप अपने आप को आइसोलेट करके, जैसे पहले प्रोटोकॉल हुआ था, पहले भी यही हुआ था, गलती यही करी थी कि सब लोग टेस्ट के लिए दौड़ पड़े थे और टेस्ट में नहीं आ रहा है तो बोले समझ में नहीं आ रहा था कि इसका क्या करें, अब आ, माने कि नहीं माने, क्योंकि फॉल्स निगेटिव फॉल्स पॉजिटिव की संख्या बहुत ज़्यादा होती है।
तो इसलिए बहुत ज़्यादा उसमें भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि टेस्ट कराना ही है तभी कुछ होगा। हाँ, यदि आप अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं और इजी हो जाते हैं, सबसे पहले तो इजी होना है। और जितने भी गहरी सांस लेने वाले प्राणायाम होते हैं विदाउट थकाने वाले, जिन एक्सरसाइज में थकान नहीं होती है, वो प्राणायाम गहरी सांस वाले अनुलोम विलोम है, इनको आ, किया जा सकता है। पूरा कुंभक रेचक है, इनको किया जा सकता है और ये करना ही चाहिए। अभी पहले से भी कर सकते हैं हम, और जब यदि किसी को इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें भी करें। लेकिन अब बात ये समझने की है कि यदि किसी को हो गया है तो वो पैनिक ना हो और उसके पास सारी व्यवस्था हो। इसलिए हमने इसमें लिखा कि इमरजेंसी किट, मुझे लगता है लोग जुड़ रहे जुड़ चुके हैं और जुड़ते रहेंगे। तो मैं टॉपिक डायरेक्ट शुरू करता हूँ, जो मूल मुद्दा है कि इमरजेंसी किट घर में क्या होनी चाहिए और कौन-कौन सी मेडिसिन्स हमें घर में उपलब्ध हों जिसके कारण हम इजीली इसको मैनेज कर सकें। तो सबसे पहले कुछ मेडिसिन्स हैं, मेडिसिन्स के नाम मैं बाद में बताऊंगा जो आपको घर में लाकर रखनी है। आप आ, उसके पहले डाइट, डाइट इंपॉर्टेंट है। यदि जैसे ही आपको इन्फेक्शन होता है या ऐसा लग रहा है कि इन्फेक्शन हो चुका है या आपको कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन लक्षण ऐसे लग रहे हैं कि कोविड जैसे हैं, corona जैसे हैं, तो हमें सबसे पहले आइसोलेट हो जाना है, आइसोलेट कर लेना है या पेशेंट को बोलना है भाई आइसोलेट हो जाइए। और दूसरा डाइट पर ध्यान देना है। अब यहाँ डाइट जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। तो हमने इसमें three days Covid diet plan किया। लास्ट ईयर भी हमने सारे पेशेंट्स को दिया था जो इमरजेंसीज में थे, आईसीयूज में थे, ऑक्सीजन पर थे, उनमें भी हमने रिक्वेस्ट करके थ्री डेज़ कोविड डाइट शुरू करवाई थी और उसके रिजल्ट बहुत अच्छे आए। क्योंकि यदि आप जब तक डाइट पर फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ मेडिसिन पर करेंगे तो फ़ायदा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसका बहुत अच्छा उदाहरण देके आपको बताता हूँ कि इन्फेक्शन तो बहुत लोगों को हो रहा है, लेकिन 80 टू 90 परसेंट रिकवरी रेट है कि हर किसी को तो निमोनिया नहीं हो रहा है, हर किसी को तो कोई क्रिटिकल कंडीशंस नहीं हो रही हैं। मुश्किल से दो से तीन परसेंट लोगों में ऐसा देखने को मिल रहा है। उसके आगे जाएँ तो और ज़्यादा क्रिटिकल जो है वो एक से कम एक परसेंट लोगों में है। लास्ट ईयर भी हमने देखा था, इस बार भी हम यही देख रहे हैं। हाँ, इस बार संक्रमण का रेट कुछ ज़्यादा हुआ ज़रूर है अभी तक। तो क्यों ऐसा हो रहा है कि भाई सबको हो रहा है संक्रमण, लेकिन कुछ को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और किसी को बिल्कुल नहीं हो रही है। तो आप बोलेंगे सर इम्यूनिटी की बात है, इम्यूनिटी के कारण हो रहा है। नहीं, इम्यूनिटी तो है ही, ठीक है, लेकिन इम्यूनिटी कोई एक चीज़ नहीं है कि भाई अपने आप बन जाती है। इम्यूनिटी का मतलब ये है कि आपके शरीर में आम कितना कम है, आपके शरीर में कफ और पित्त कितने ज़्यादा कम है। यदि ये जितने ज़्यादा बड़े हुए होंगे उतना ज़्यादा इन्फेक्शन आपके शरीर में स्प्रेड होगा। जब वायरस आपके शरीर में आएगा और वो वहाँ पर उसको आम मिलेगा या इन्फ्लामेशन मिलेगा, पित्त मिलेगा। इसीलिए सीआरपी, अभी सीआरपी का हम इसमें बात करेंगे कि क्या रोल है। तो आम कफ बढ़ा हुआ है, विकृत कफ है और पित्त बढ़ा हुआ है, यदि कफ और पित्त दोनों या कोई एक इनमें से आपके शरीर में बढ़ा हुआ है तो आपके शरीर में जो वायरस आएगा उसका रेप्लिकेशन होता रहेगा और तेज़ी से होगा, वो रुकने वाला नहीं है। इसीलिए जिसको हम कोमॉर्बिडिटी भी बोल देते हैं, जिन लोगों को डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, अनकंट्रोल्ड है या क्रॉनिक है और हम मेडिसिन से कंट्रोल करके रखे हुए हैं, उन सभी के शरीर में cell level, each cell level के लेवल पर, ईच सेल लेवल पर इन्फ्लामेशन होता है। इसी को चेक करने के लिए सीआरपी नाम की जांच की जाती है। सीआरपी कोई डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया नहीं है कि भाई किसी को कोविड है कि नहीं है, हम सीआरपी करके पता कर लें। सीआरपी इन्फ्लामेटरी मार्कर है और इसको करना, यदि आपने कोविड नहीं कराया है या नहीं कराना चाहते हैं तो आप सीआरपी करा लीजिए। सीआरपी से पता चलेगा कि इन्फेक्शन कितना है, मतलब इन्फ्लामेशन कितना है, क्योंकि इन्फेक्शन के ज़्यादा रहेगा तो इन्फ्लामेशन शरीर में बढ़ जाता है। लेकिन ये सिर्फ एक आइडिया नहीं है, इसके, इसके बाद में फिर अगेन हमें सीआरपी कराना होता है कि हमने जो ट्रीटमेंट दिया उसके बाद में सीआरपी कहीं आगे तो नहीं बढ़ रहा है या उससे कम हो रहा है। यदि कम होते जा रहा है then what to do, do not worry, do not worry, उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है आपको। लेकिन यदि आप उसके बाद भी यदि सीआरपी बढ़ रहा है तो हमें मेडिसिन बदलने की आवश्यकता है, लेकिन डरने की ज़रूरत वहाँ पर भी नहीं है। हमने बहुत सारा ऐसे पेशेंट भी देखे जिनको ठीक करने के बाद भी सीआरपी लेवल ज़्यादा रहा, लेकिन वो खतरे से बाहर आ गए और कुछ समय बाद सीआरपी लेवल धीरे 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 स्लो डाउन, डाउन हो जाता है, स्लो डाउन हो जाता है। तो ये कुछ मार्कर्स होते हैं जिनको हम कलेक्टिवली जब देखते हैं कि भाई आपके सिम्टम्स क्या हैं, मार्कर्स वैल्यूज़ क्या आ रही हैं, ये सारा देखने के बाद में हम प्लान करते हैं कि भाई इसको क्या मेडिसिन देनी है और क्या नहीं देनी। लेकिन डाइट इसीलिए इंपॉर्टेंट है, यदि आम नहीं है तो ये जो रोग है इसको हम श्वसनक सन्निपात, श्वसनक सन्निपात की तरह इसको देखना चाहिए और श्वसनक सन्निपात ही है ये, यहाँ पर श्वसन में श्लेष्म प्रधान सन्निपात, मतलब क्या हुआ इसका कि कफ जब आपके शरीर में बढ़ जाता है तब ये रोग ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है। उस समय आपके लंग्स में, आपके एल्वियोलाइज में म्यूकस जमा होने लगता है और इतना जमा हो जाता है कि ऑक्सीजन जितनी जानी चाहिए वो नहीं जा पाती है, इसलिए सेचुरेशन डाउन होने लगता है, S P O two level आपको कम दिखाई देने लगेगा। तो इसके लिए जब हमें पता है कि भाई ये चीज़ हो रही है तो उसके लिए हमें क्या करना है, तो इसके लिए आचार्यों ने सिद्धांत दिया हुआ है कफ स्थानाना पूर्वी, मतलब क्या, कफ स्थानान पूर्वी मतलब कफ की चिकित्सा सबसे पहले करनी है सन्निपात रोगों में, क्योंकि फीवर आएगा कफ के कारण आएगा, इन्फेक्शन स्प्रेड होगा कफ के कारण होगा, रेप्लिकेशन होगा वायरस का कफ के कारण होगा, क्योंकि आपके शरीर में उसको मीडिया मिल रहा है। दूसरे के शरीर में जहाँ पर कफ और पित्त बढ़ा हुआ नहीं है, कफ नहीं है, डायबिटिक नहीं है, हाइपरटेंसिव नहीं है पेशेंट, और उसको कोई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज डिसीजेज नहीं है, या इम्यूनोसप्रेसेंट पर नहीं है, तो वहाँ पर उसको मीडिया नहीं मिल रहा है, तो वो उसको हमारी बॉडी जो है उसको डिस्ट्रॉय कर देती है। लेकिन इन शरीर में, इन लोगों में जहाँ पर ये चीज़ देखने को मिलती है, कफ बढ़ा हुआ है, जैसे जो लोग रात में दही खाते हैं, जिनकी लाइफ स्टाइल ख़राब है, और इम्यूनिटी कोई दो दिन में नहीं बन जाती कि भाई हम चलो इम्यूनिटी वाली कोई दवाई खा लेते हैं और इम्यूनिटी बन जाएगी, ऐसा नहीं होता है। हमें पहले लाइफ स्टाइल सुधारनी चाहिए। रात का खाना हम बंद करें। अभी वैसे ही बसंत ऋतु चल रही है, तो उसमें कफ बढ़ता है, कफ बढ़ेगा तो केसेस और तेज़ी से बढ़ते हैं। तो कफ को कम करने वाली डाइट हमें लेनी है। जैसे इम्पोर्टेंट है दूध, दही, ये दो चीज़ें तो सबसे पहले बंद कर देनी चाहिए जिनमें इन्फेक्शन का खतरा या इन्फेक्शन के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। तो दूध और दही नहीं लेंगे। दिन में सोना बंद करना है। कफ बढ़ाने वाले जितने भी खाद्य पदार्थ हैं उनको बंद कर देंगे। जूस और फल नहीं लेंगे। बहुत सारे लोगों को लगता है कि बीमार हो गए हैं तो अब तुरंत जूस पीना शुरू कर देते हैं, फल खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन नहीं, वो आफ्टर डिसीज़, जब डिसीज़ आपकी ठीक हो जाए उसके बाद में जो आपको कमजोरी आई है उसको ठीक करने के लिए, उसकी रिकवरी करने के लिए बाद में फल और जूस खाए जा सकते हैं, पिए जा सकते हैं। लेकिन ड्यूरिंग डिसीज़, ड्यूरिंग इन्फेक्शन आप इन सब चीज़ों से बचें। सिर्फ आपको लेना है तो नारियल पानी लिया जा सकता है, वो मैं अभी थ्री डेज जो कोविड डाइट है उसमें आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो जैसे ही आपको पता चलता है कि भाई इन्फेक्शन हो गया है, आपको सर्दी जुकाम, खांसी, सोर थ्रोट, गले में खराश, फीवर आ रहा है, इस बार अतिसार जो है, लूज मोशंस एक लक्षण ज़्यादा देखने को मिल रहा है ऐसा। और विडाल, यदि कोई विडाल करा रहा है फीवर आने पर तो विडाल पॉजिटिव, टाइफाइड पॉजिटिव आ रहा है ऐसे लोगों में, ये भी एक लक्षण के रूप में निकल कर आया है अभी कि जिन लोगों को करा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि विडाल ही हो, वो वो कोविड जिनको है उनको भी विडाल पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो ऐसी स्थिति में थ्री डेज़ कोविड डाइट सबसे पहले पेशेंट को उस पर डाल देना। यदि खुद पेशेंट है तो सबसे पहले थ्री डेज़ कोविड डाइट पर आ जाना है। थ्री डेज़ कोविड डाइट क्या है? फर्स्ट डे कुछ नहीं खाना है आपको, सिर्फ ल्यूक वार्म वाटर लेना है, गुनगुना पानी पीना है या सड़ंगोदक सिद्ध जल लेना है। इन दो में से कोई भी एक चीज़ आप प्रेफर कर सकते हैं। दिन भर गर्म पानी, गुनगुना पानी पियेंगे। अभी गर्मी है जहाँ पर ज़्यादा है, जैसे उत्तर भारत में ज़्यादा है, तो सुबह जो हम पानी उबाल लेंगे उस पानी को दिन भर पीते रहेंगे और उसमें सड़ंगोदक, मुस्ता, सुंठी, इससे सिद्ध जल लेंगे। यदि सड़ंगोदक उपलब्ध नहीं है तो सिर्फ नागरमोथा या मुस्ता डाल के उसको रख देंगे और वही पानी पीते रहेंगे। मुस्ता भी नहीं है तो सुंठी जो है वो मिल जाती है, जंजीबर ऑफिसिनालिस, उसको रख डाल देंगे और उसका सिद्ध जल जो है वो हम लेते रहेंगे। ऐसा लेने से और साथ में कोकोनट वाटर लिया जा सकता है। दिन में दो से तीन बार कोकोनट वाटर आप ले सकते हैं, लेकिन ऐसा ना करें कि कोकोनट वाटर जब इन्फेक्टेड है तब का बता रहा हूँ मैं, प्रिवेंशन के लिए कुछ नहीं बता रहा हूँ अभी। इन्फेक्टेड यदि हो गए हैं, आपको फीवर है, सोर थ्रोट है, सर्दी है, जुकाम है, कोल्ड है, कोराइजा है, लूज मोशन हो रहे हैं, जो भी लक्षण कोविड के हैं ऐसा आपको लग रहा है या सामान्य फ्लू के भी हैं आपको ऐसा लग रहा है, तो उस समय तुरंत आपको थ्री डेज़ कोविड डाइट पर आ जाना है। उसमें पहला दिन जो है वो मैंने बताया आपको ल्यूक वार्म वाटर लेना है और कोकोनट वाटर ले सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कोकोनट वाटर एक बार में पूरा पी लिया, थोड़ा थोड़ा करके दो चार घूट दो चार घूट करके सिप लेके आप पूरे दिन में दो तीन नारियल पानी पी सकते हैं और ल्यूक वार्म वाटर लेते रहिए। सड़ंगोदक सिद्ध जल लेना, medicated water is very important to treat that kind of diseases. बहुत जल्दी ये मेडिसिन जो हैं रेप्लिकेशन को रोक देती हैं। यदि कोई भी इन्फेक्शन है उसको रेप्लिकेशन को रोकने के लिए, वायरल इन्फेक्शन को रोकने के लिए बहुत बहुत सिद्धि, सिद्ध का सिद्ध होता है सिद्ध जल लेना। तो औषधि सिद्ध जल देना ही चाहिए और लेना भी चाहिए, सिर्फ देना और पेशेंट के लिए नहीं है, यदि आप इन्फेक्टेड होते हैं तो आपको भी यही करना है। दूसरे दिन सिर्फ मूंग की दाल का सूप लेंगे, मूंग दाल सूप और नारियल पानी। दिन में दो से तीन बार मूंग की दाल का सूप लिया जा सकता है, जब जितनी भूख लगे उतना, और बहुत सारा नहीं लेना है, एक एक बाउल, एक कटोरी पर्याप्त होता है उतना ही लेना है। और उसमें आप काली मिर्च और जो भी छोंक लगा सकते हैं फ्राई करके हल्का सा, वो मूंग की दाल का सूप लेना है। और coconut water as per two to three times लिया जा सकता है। थर्ड डे जो है आपको मूंग की दाल की खिचड़ी लेनी है, दिन में दो बार या तीन बार जैसी भूख हो उसके अनुसार, और कोकोनट वाटर। ये डाइट जो है तीन दिन तक करनी है। तीन दिन के अंदर आपके सारे जो सिम्टम्स हैं, आपकी जितनी भी पैनिकनेस है, आपको जो फीवर हाई ग्रेड आ रहा है, अभी एक चीज़ और देखने को मिली है, लास्ट ईयर जो फीवर था वो कम देखने को मिलता था, इस बार हाई ग्रेड फीवर भी देखने को मिल रहा है, लूज मोशंस भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं पेशेंट्स में। तो यदि ऐसा कुछ हो रहा है और आप उस कंडीशन में यदि खाते रहेंगे तो कंडीशन और ख़राब हो जाएगी। उस समय आपको आपके शरीर को रेस्ट देना है, क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम एक वायरस से लड़ रहा है। यदि उसको लड़ने के लिए हम स्वतंत्र छोड़ देते हैं तो वो फाइट करके जीत जाएगा, लेकिन उसमें आपके शरीर में ऑलरेडी पहले से कफ है, इन्फ्लामेशन है, पित्त बढ़ा हुआ है, और आप ऐसे में अपथ्य करते हैं, दही खाते हैं, दूध खाते हैं, आ, रात में जागते हैं, दिन में सोते हैं, हैवी फूड खाते हैं, हैवी खाना खाते हैं, इजी डाइजेस्टेबल खाना नहीं खाएंगे, तो इसमें क्या होता है कि आपका जो इम्यून सिस्टम है वो आपके जो वायरस आपके शरीर में आ गया है उससे लड़ने के लिए वीक पड़ जाता है।
क्यों पड़ जाता है, क्यों, क्या हो क्या रहा है, प्रॉब्लम कहाँ है कि बहुत सारे लोग ठीक हो रहे हैं, बहुत सारे नहीं हो रहे हैं। इसको दूसरे तरीके से समझा दे, एक तरीका मैंने इसके पहले समझाया, दूसरा इस तरीके से समझाते हैं कि आपके इम्यून सिस्टम की जो आपके शरीर की सेना है और जो वायरस आया है, इन दोनों के बीच फाइट होनी है, इनमें जो जीतेगा उसी का राज होता है। इसको आप समझिए, आपके शरीर का इम्यून सिस्टम लड़ना शुरू करता है और लड़ते लड़, लड़ना शुरू करेगा, लेकिन उसके प्रॉब्लम क्या होती है, यदि इन दोनों के बीच में कफ की लेयर आ जाए, म्यूकस की लेयर आ जाए आपके शरीर में, या इन्फ्लामेशन बढ़ा हुआ हो, इन दोनों स्थितियों में क्या होगा, आप जो आपका आपके शरीर की इम्यून सिस्टम जो है, आपका शरीर की जो सेना है, वो वहाँ तक मार नहीं कर पाती है, उसको खा नहीं पाती है, उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर पाती है, इसलिए ये समस्या बनी रहती है और ये रेप्लिकेशन बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले थ्री डेज़ कोविड डाइट ज़रूर करनी है, पेशेंट्स को करानी है, आपको हुआ है तो आप भी करिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बिना सक्सेस रेट कम हो जाता है, ये मैं क्लियर बता रहा हूँ आपको, ये करना ज़रूरी है। बहुत सारे लोग पूछते हैं आपके पेशेंट्स कैसे बाहर इतनी जल्दी आ जाते हैं, क्या मेडिसिन देते हैं, तो मेडिसिन तो मैं कई बार बता चुका हूँ, आज फिर बताऊँगा। तो three days Covid diet clear हो गई होगी मुझे लगता है आप लोगों को। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ कि भाई इमरजेंसी किट में क्या-क्या आपके घर पर होना चाहिए, क्योंकि अभी स्थिति काफ़ी ख़राब दिख रही है और होने भी वाली है, ऐसा दिख रहा है। तो आप लोगों के पास, डॉक्टर्स के पास, अपने क्लिनिक्स में जो लोग लेमैन हैं वो लोग अपने घरों में क्या-क्या मेडिसिन्स रखें जिससे आपको डर नहीं पैदा होगा, क्योंकि आपको जो मेडिसिन्स रखनी है उसमें पहली मेडिसिन्स का नाम, मेडिसिन का नाम है त्रिलोक चिंतामणि रस। त्रिलोक चिंतामणि रस अपने घर पर एक से दो टेन टैबलेट की पैकिंग आती है, आप बीस टैबलेट तीस टैबलेट की इसकी तीन पैकिंग रख सकते हैं अपने पास। दूसरा है महालक्ष्मी विलास रस स्वर्णयुक्त, इसको भी आप अपने पास रखें। तो मैं लिस्ट बता दे रहा हूँ आपको, त्रिभुवन कीर्ति रस, महालक्ष्मी विलास रस, महासुदर्शन घनवटी, ये तीन मेडिसिन बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपके पास होनी चाहिए। इसके साथ में फीफा ट्रॉल नाम की एक टैबलेट है जो एमिल कंपनी बनाती है, वो भी आप अपने पास रखें। आप लोग चाहें तो नोट डाउन कर लें, फीफा ट्रॉल नाम की टैबलेट आप अपने पास रखें। ये चार औषधि बहुत मुख्य हैं। इसके साथ में आप चाहें तो अपने पास महालक्ष्मी लक्ष्मी विलास रस नारदी, जिनको सिंपल ज़्यादा लक्षण नहीं है उनके लिए है लक्ष्मी विलास रस नारदी है। ये मेडिसिन यदि आपके पास होंगी तो कोई भी आयुर्वेदिक डॉक्टर आपकी हेल्प कर पाएगा। और ये कोई भी मेडिसिन्स, मैं क्लियर बता रहा हूँ, कोई भी मेडिसिन्स जो लोग साधारण लोग सुन रहे हैं या जो नॉन मेडिकल लोग हैं जो सुन रहे हैं, डॉक्टर्स नहीं हैं, वो अपने आप परचेज करके मेडिसिन खाना शुरू नहीं करनी है। शुड भी ये क्वेश्चन है, यहाँ पर इस बात का ध्यान रखें। आप अपने आयुर्वेद डॉक्टर के पास जाएं और उसको पूछेंगे तो वो आपको बता देगा कि कौन सी मेडिसिन कब लेनी है या कब किस मेडिसिन की ज़रूरत है। और कोई नहीं मिलता है तो हम आपको एक नंबर देने वाले हैं आ, अपने फेसबुक वॉल पर हम पोस्ट करेंगे, उस पर आप लोग व्हाट्सएप करके सुविधा का लाभ ले सकते हैं। तो जब तक डॉक्टर आपको गाइड नहीं करे तब तक कोई भी मेडिसिन खानी नहीं है, लेकिन ये इमरजेंसी किट आपको अपने पास रखनी है। और ये बता रहा हूँ, ये इमरजेंसी किट इतनी इंपॉर्टेंट है कि यदि ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है उसको तुरंत बढ़ाता है, यदि पेशेंट्स को निमोनिया हुआ है उससे बाहर निकाल देता है, यदि पेशेंट डिटोरिएट हो रहा है उसको इम्प्रूव करता है, वेंटिलेटर तक के पेशेंट्स को हम इससे बाहर लेकर आते हैं। ये मेडिसिन्स में लक्षण के आधार पर शुरुआती दौर में जब कुछ ज़्यादा विशेष लक्षण नहीं होते हैं तो थ्री डेज़ कोविड डाइट करेंगे और फीफाट्रॉल टैबलेट एक एक गोली सुबह शाम दी जा सकती है पेशेंट्स को। ऐसा करने से लगभग पेशेंट्स में रिकवरी हो जाती है। यदि फीवर ज़्यादा आ रहा है तो फीफाट्रॉल देंगे, यदि फीवर ज़्यादा नहीं है, सामान्य लक्षण है तो लक्ष्मी विलास रस नाड़ दिए सफिशिएंट है। लेकिन इसमें शुरुआती दौर में ऐसे लक्षण देखने को नहीं मिलते हैं कि निमोनिया होगा कि नहीं होगा। बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि पता नहीं निमोनिया होगा कि नहीं होगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि यदि पहले इन्फेक्शन की शुरुआत हुई और इन्फेक्शन का आपने केयर नहीं किया, जो आपको लक्षण दिखाई दे रहे हैं उसका आपने केयर नहीं लिया, यदि आपने डाइट कंट्रोल नहीं की तो ये इन्फेक्शन आगे बढ़ेगा, रेप्लिकेशन होगा और ये रेप्लिकेशन होके लंग्स में जाएगा और लंग्स में जब जाएगा तो निमोनिया क्रिएट करता है और लंग्स में जाके और तेज़ी से रेप्लिकेशन करेगा और वहाँ पे फिर रोकने में बहुत समस्या आती है। तो क्या करना है, इन्फेक्शन जैसे ही होता है शुरुआती दौर में ही आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट शुरू करना है, थ्री डेज़ कोविड डाइट लेनी है, तो इससे आपका जो इन्फेक्शन है वो कंट्रोल हो जाएगा, आपकी आपकी शरीर की जो सेना है वो इन्फेक्शन से लड़ना शुरू कर देती है और जीतने में भी सक्षम हो जाती है। ये अब आपको समझ में आया होगा कि कुछ लोगों में कुछ नहीं होता है और बहुत सारे लोगों में कुछ सब कुछ करने के बाद भी ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है उनका। तो क्यों नहीं हो पा रहा है, इसी को हम कारण के सहित आपको बता रहे हैं। तो डाइट हो गया, इमरजेंसी किट में और भी मेडिसिन्स होती हैं लेकिन वो घर पर रखने की ज़रूरत नहीं है आपको। अपनी क्लिनिक्स पर रखना चाहें तो उसमें मल्ल सिंदूर है, रस सिंदूर है, ऐसी औषधियों को रखें। लेकिन हम यहाँ बैठे हैं और लोग पूछते हैं तो मल्ल लास्ट ईयर भी हमने फोर्थ ग्रेड के जो पेशेंट्स हैं उनके लिए मेडिसिन्स बताते थे तो बहुत तकलीफ़ आती थी कि भाई मल्ल सिंदूर का योग बनाओ, उसको मिक्स करो, तो वो पेशेंट्स के लिए ईजी नहीं होता था। तो हमने उसका तोड़ निकाला कि हमने त्रिलोक चिंतामणि रस एक एक टैबलेट दिन में चार बार, क्योंकि त्रिलोक चिंतामणि रस का जो आप फॉर्मेशन देखेंगे वो बना ही श्वसनक सन्निपात के लिए है, जहाँ पर लंग्स में। अब देखिए बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि सर कोविड का ट्रीटमेंट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कोरोना का ट्रीटमेंट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। अरे भाई रोक कौन रहा है आपको? किसी ने बोला आपको कि नहीं कर सकते हो? कोई रोक रहा है क्या आपको? नहीं, कोई नहीं रोक सकता आपको। सिर्फ आप अपना डायग्नोसिस जो है आयुर्वेदिक पद्धति से बनाइए। आप डायग्नोसिस जो है श्वसनक सन्निपात लिखिए और श्वसनक सन्निपात करके ही उसकी चिकित्सा करिए, तभी आपको यश भी मिलेगा और आपको ट्रीटमेंट करने में कोई समस्या भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो श्वसनक सन्निपात उसका डायग्नोसिस करिए, श्वसनक सन्निपात की चिकित्सा आ, सर अनिल गर्ग सर का मैं क्वेश्चन बाद में लूँगा, लेकिन अभी मुझे सामने दिख गया। तीन दिन की कोविड डाइट के बाद इलाज शुरू करना नहीं सर, पहले दिन से ही इलाज शुरू कर देना है। तीन दिन तक कोविड डाइट चलेगी, उसके बाद उसके साथ में ही इलाज शुरू हो जाएगा। तो ये डाइट के बारे में हुआ। सिम्टम्स के आधार पर सर्दी जुकाम खांसी बुखार हल्का फुल्का है, ज़्यादा नहीं है, माइल्ड टू मॉडरेट सिम्टम्स हैं, तो लक्ष्मी विलास रस नारदीय का प्रयोग करें। आ, बहुत ज़्यादा फीवर हाई ग्रेड आ रहा है, वन नॉट वन के ऊपर जा रहा है यदि फीवर, तो फीफाट्रॉल टैबलेट का प्रयोग करें, कराएं, आ, करें नहीं, अब मैं कराएं बोलूँगा क्योंकि <laughs> सोचता हूँ को बहुत सारे लोग इसमें जुड़े हुए हैं, तो प्रयोग कराएं। और जो जिनको ऐसा निमोनिया हो गया है या लंग इन्फेक्शन हो गया है, बहुत सारे लोग बहुत अर्ली फेज में ही सीटी स्कैन कराने चले जाते हैं, H R C T scan chest कराने चले जाते हैं या एक्सरे करा लेते हैं, तो उनमें वो आता नहीं है इतनी जल्दी। तो इसका जो एक्चुअली साइकिल फेज देखने को मिलता है वो है सात सेवन्थ टू ट्वेल्थ डे। यदि पेशेंट डिटोरिएट आपका होगा तो सेवन्थ टू ट्वेल्थ डे में होगा। मान के चलिए एक तारीख को लक्षण दिखाई दिए और आपने दो को या तीन को टेस्ट कराया या नहीं भी कराया, लेकिन आपको लक्षण सेम लग रहे हैं, आपका स्मेल सेंस गया है, आपका टेस्ट सेंस गया है, और भी जो लक्षण आपको दिख रहे हैं, यदि ऐसा लग रहा है कि कोविड के लक्षण हैं, तो सेवेंथ टू ट्वेल्थ डे बहुत क्रूशियल होगा, क्रिटिकल होगा यदि आपने ये सब नहीं किया तो। ये सारा कर, यदि आपने जो प्रोटोकॉल बता रहे हैं ऐसा करते हैं तो सेवन टू ट्वेल्थ डे कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। लेकिन मोस्टली जो प्रॉब्लम हो रही है वो सेवन टू ट्वेल्थ डे में होती है और उस समय जो इन्फेक्शन है वो लंग्स में जाता है, उसके पहले देखने को बहुत कम मिलता है, और गया भी है तो बहुत माइनर जाता है और वो रिकवरेबल होता है, सामान्य मेडिसिन से ही रिकवर हो जाता है क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम उससे लड़ लेता है। सेवन्थ डे जब वो निमोनिया के रूप में कन्वर्ट होने की स्थिति आती है, जिसको हम ओपेसिटी बोलते हैं, लंग्स में इन्फेक्शन दिखाई देता है, ओपे, ओपे, ओपेक दिखाई देता है, तो वो सेवेंथ डे कराएं यदि कराना ही है आपको तो। लेकिन कब कराएं, बहुत सारे लोग डायग्नोस्टिक के लिए दौड़ लगा देते हैं। तो यदि आपको सांस लेने में कुछ तकलीफ नहीं है, आपको खांसी बहुत ज़्यादा नहीं है, ये सिम्टम मैंने पिछली बार भी बताया था कि निमोनिया डेवलप हो जाता है और पता नहीं चलता है, तो उसके लिए आपको क्या है, एक सिंपल टेस्ट है कि सांस को गहरा लेना है और यदि आपको ठसका नहीं लगता है, <coughs> ऐसा नहीं होता है, तो आपको इन्फेक्शन नहीं हुआ है, ये आप समझ सकते हैं। और हुआ भी होगा तो बहुत माइनर है, वो ठीक हो जाएगा क्योंकि उससे आपके रेस्पिरेशन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। तो इसके लिए बहुत जल्दी दौड़ लगाने की आवश्यकता नहीं है कि भैया दौड़ के जाके हम एक्सरे पहले दिन करा लें, दूसरे दिन करा लें, सीटी स्कैन करा लें, कोई फ़ायदा होता नहीं है उसका, क्योंकि उस समय तक इन्फेक्शन आपके लंग्स में पहुंचता ही नहीं है। तो सेवन्थ डे से ट्वेल्थ डे जो है काफ़ी क्रूशियल होता है, उस समय काफ़ी संभल के रहें। और ज़रूरत यदि पड़ती है, यदि आपने कोविड डाइट फॉलो की है तो मोस्टली केसेस में सेवन टू ट्वेल्थ डे कोई प्रॉब्लम नहीं, तो फोर्टीन डे के बाद आप फ्री हैं, आपको कोई समस्या होगी नहीं, होती नहीं है। ऐसा हमारा अनुभव रहा है, हमने कई हज़ार पेशेंटों को ट्रीट किया है, क्रिटिकल से लेके सामान्य से लेके सारे सभी प्रकार के पेशेंट्स को इंटीग्रेटेड अप्रोच से भी किया है, हमने इंडिविजुअल अप्रोच से भी किया है और बहुत शानदार रिजल्ट हमें मिले हैं इंडिविजुअल अप्रोच से ट्रीटमेंट करने में। तो seventh day to twelfth day crucial होता है, मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन ये डरने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको सांस लेने में कोई तकलीफ़ नहीं है, रिपीटेड खांसी नहीं आ रही है, ड्राई कफ नहीं है, और सबसे इम्पोर्टेंट यदि सांस गहरी ले रहे हैं <laughs> और ऐसे ठसका नहीं लग रहा है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप परेशान ना हो। और सब और इसके साथ में सेचुरेशन, एक पल्स ऑक्सीमीटर अपने पास ला के रख लें, एस पी ओ टू देखते रहें, यदि S P O two ninety five के नीचे जा रहा है, नाइन्टी फोर के नीचे जा रहा है या नाइन्टी के नीचे जा रहा है, दैट मीन्स अब यहाँ पर आपको लंग इन्फेक्शन हो चुका है। यदि नहीं जा रहा है तो आपको दौड़ लगाने की ज़रूरत नहीं है कि भैया ये करा लूँ वो करा लूँ, क्योंकि उसमें कुछ आएगा नहीं, क्योंकि अभी तक कुछ इन्फेक्शन हुआ नहीं है। कोई भी डायग्नोस्टिक अप्रोच में जब डायग्नोस्टिक पकड़ जब होती है तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। उसके पहले जो दूसरे लक्षण हैं उनके आधार पर हम डायग्नोस इजीली कर लेते हैं, जिसको पूर्व रूप कहते हैं, मतलब बीमारी होने से पहले के लक्षण, वो जैसे मैंने जो आपको अभी बताए हैं। ऐसे लक्षण यदि दिख रहे हैं तो आपको मेडिसिन्स शुरू करनी होंगी। उसके लिए क्या कर रहे हैं, हमने एक अभी नया प्रोटोकॉल सेट किया है, क्योंकि किसी में पता नहीं चल रहा है कि किस पेशेंट में seven to twelfth day crucial होगा कि नहीं होगा, निमोनिया डेवलप होगा कि नहीं होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ केसेस में तो क्या होता है कि भाई पेशेंट फोर्टीन डेज ईजिली निकाल लेता है और वो फ्री हो जाता है। लेकिन कुछ केसेस में जहाँ पर पेशेंट बहुत डरा हुआ है या उसके साथ कोमॉर्बिडिटी है या वो पथ्य नहीं किया उसने या पर, परहेज नहीं किया है, तो हम ऐसे पेशेंट्स के लिए हमने एक प्रोटोकॉल और सेट किया है कि फर्स्ट डे से हम महालक्ष्मी विलास रस शुरू कर देते हैं और महासुदर्शन घनवटी शुरू करते हैं। अब यहाँ पर बता दूं कि महासुदर्शन घनवटी उन पेशेंट्स को भी देना है जिनको फीवर नहीं आ रहा है। ज़रूरी नहीं कि फीवर आए तभी देना है, महासुदर्शन घनवटी देना है क्योंकि इसमें चिरायता होता है और ये वायरल लोड को तेज़ी से कम करता है, वायरल के वायरल का रेप्लिकेशन रोकने में बहुत हेल्प करता है। ये एंटीवायरल प्रॉपर्टी है इसकी, तो इसको महासुदर्शन घनवटी जो है टू टी डी एस के डोज में पेशेंट को देना चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर आप इसको क्यू I D भी कर सकते हैं, दिन में चार बार भी दिया जा सकता है। महालक्ष्मी विलास रस एक एक गोली सुबह शाम, वन टैबलेट बी डी का डोज और महासुदर्शन घनवटी, ये दो मेडिसिन चलती रहती हैं। यदि फीवर किसी को ज़्यादा आ रहा है तो उसके साथ में आप फीफाट्रॉल टैबलेट ऐड कर दें। इतना करने से पेशेंट्स रिकवर होते हैं और कोई समस्या नहीं आती। बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट होती है कि सर फीवर आ रहा है, कम हो जाता है, मेडिसिन खाते हैं फिर कम हो जाता है, hundred point six, hundred, hundred point six, one nought one से फिर नीचे आ जाता है, नाइन्टी नाइन पॉइंट एट के ऊपर जा रहा है, लेकिन फीवर बना रहता है, कुछ कभी कम कभी ज़्यादा, ऑन एंड ऑफ चल रहा है। तो मैं आपको बता दूं ऐसे सभी रोगी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सेवन टू टेन डेज़ के अंदर ये फीवर ठीक हो जाता है और कुछ केसेस में 21 दिन से लेके एक से डेढ़ महीने तक भी ये फीवर देखा जाता है, लेकिन इससे किसी भी प्रकार का कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होता है। वायरल लोड यदि कम नहीं हुआ तो ऐसा होता रहता है और उसके लिए आप पैनिक मत होइए, मेडिसिन्स लीजिए, धीरे धीरे रिकवर हो जाएगा। बिल्कुल ये नहीं सोचना कि यार फीवर, फीवर आ रहा है तो पता नहीं इन्फेक्शन बढ़ रहा होगा, ऐसा नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इन्फेक्शन तो रहेगा, लेकिन यदि वो निमोनिया में कन्वर्ट तो नहीं हो रहा है, हमें सिर्फ पूरा ध्यान इस बात पर रखना है। यदि निमोनिया में कन्वर्ट हो रहा है, लंग्स में यदि इन्फेक्शन गया, लंग्स में यदि प्रॉब्लम आ रही है रेस्पिरेशन, तो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन पैदा होती है। लेकिन सिंपल फीवर आता रहा है, उतर रहा है, आ रहा है, उतर रहा है मेडिसिन से, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सा-, चार पाँच दिन छः दिन में ये फीवर पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है और बहुत माइल्ड रह जाता है, वो भी पाँच से छः दिन में ठीक हो जाता है। ऐसा नहीं कि हाई ग्रेड फीवर आता रहेगा, ऐसा होता नहीं। यदि ऐसा कुछ हो रहा है, और फिर इसके लिए हमने क्या किया, सिक्स्थ डे तक हम महालक्ष्मी विलास रस और महासुदर्शन घनवटी दे रहे हैं। यदि फीवर हाई ग्रेड आ रहा है तो हम इसमें फीफाट्रॉल ऐड कर रहे हैं, और सेवन्थ डे या सिक्स्थ डे से हम इसमें त्रिलोक चिंतामणि ऐड कर देते हैं वन बी डी के डोज में। जिनको इन्फेक्शन नहीं भी हुआ है उनको भी, और जिनको यदि आ गया है कुछ इन्फेक्शन लंग्स में, ओपेसिटी दिख रही है या लंग्स में जो सिटी सीवियरिटी स्कोर है वो सिक्स के आसपास है, टेन के आसपास है, तो भी हम उसमें ऐड कर देते हैं त्रिलोक चिंतामणि। और ज़्यादा है तो फिर यही मेडिसिन ऐड करनी होती है, त्रिलोक चिंतामणि रस। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है श्वसनक सन्निपात के लिए, जहाँ पर लंग्स में म्यूकस कलेक्ट हो जाता है और एयर जो है जितनी जानी चाहिए ऑक्सीजन वो नहीं पहुंच पाती है, जिसके कारण सेचुरेशन ड्रॉप हो जाता है। तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन है, लेकिन खुद से यूज़ नहीं करना है, इसको अपने ayurveda डॉक्टर से कंसल्ट करिए। यदि वो बोलते हैं तो फिर आप शुरू कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि उठाई टैबलेट और खा ली, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। तो त्रिलोक चिंतामणि हम वन टैबलेट बीडी से लेकर as per the severity T D S Q I D, और जो patient severe oxygen saturation fall से सफ़र कर रहे होते हैं लाइक सेवेंटी और सिक्सटी फाइव और सिक्सटी सेचुरेशन जिनका आ रहा है विदाउट ऑक्सीजन, ऐसे पेशेंट को हम त्रिलोक चिंतामणि रस वन आवरली देते हैं। That means one gram per day, up to up to one gram per day dose तक हम इसको दे सकते हैं कुछ दिनों तक, दो तीन दिन तक। उसके बाद पेशेंट रिकवर होने लगता है फर्स्ट डे से ही, और जैसी रिकवरी होती है फिर हम इसके डोज को again Q I D, T D S, B D तक, ओ डी तक फिर शिफ्ट कर देते हैं। तो बहुत ही अच्छी मेडिसिन हैं ये, इनको आप अपने पास रखें। बहुत सारे लोगों के रिपीट आ रहे हैं कि सर किट का फिर से रिपीट कर दीजिए, इमरजेंसी किट। तो मैं बता दूं, पहली मेडिसिन का नाम है त्रिलोक चिंतामणि रस, दूसरी मेडिसिन का नाम है महालक्ष्मी विलास रस स्वर्णयुक्त, तीसरी मेडिसिन का नाम है महासुदर्शन घनबटी, चौथी मेडिसिन का नाम है फीफाट्रॉल। ये चार मेडिसिन्स आप अपने घर पर ला के रख लें, हर क्लिनिक पर रखें, अपने डॉ-, अपने फैमिली पेशेंट्स, अपने रिलेटिव्स, सबके यहाँ पर ये मेडिसिन उपलब्ध कराएं। जिन लोगों को नहीं मिल रही है वो लोग ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं।
इससे क्या होगा कि कभी भी कोई क्रिटिकल कंडीशन यदि होती है तो इसको मैनेज किया जा सकता है। हमने कई केसेस ऐसे किए हैं जो हमने सिर्फ इंडिविजुअल अप्रोच से ट्रीट किए, वहाँ कोई हमने इंटीग्रेशन नहीं किया, हमने कोई मेडिसिन नहीं दी, कोई एंटीवायरल नहीं दिया, कोई एंटीबायोटिक नहीं दिया, ना लेने दिया पेशेंट को। क्यों? क्योंकि ये मेडिसिन्स को हम एक साल से यूज़ कर रहे हैं, इनकी सार्थकता, सार्थकता और इनका जो सक्सेस रेट है, हमने इससे कई पेशेंट्स को आ, इनके माध्यम से इनको मृत्यु के द्वार से वापस लाने में सफलता मिली है। तो इतने इसलिए मैं ये बता रहा हूँ कि क्या-क्या करना है। इसके साथ में इन्वेस्टिगेशन, जैसे ही ऐसा कुछ होता है तो यदि आप आ, सबसे पहले कुछ मेडि इन्वेस्टिगेशंस हैं कौन-कौन से कराने चाहिए, तो उसमें C R P, ferritin, I L six और डी डिमर। यदि कुछ कॉम्प्लिकेशन है बाद में तो डी डिमर कराया जा सकता है, शुरुआत में इसकी इतनी आवश्यकता नहीं होती है। ये इन्वेस्टिगेशन कराने चाहिए। यदि सेवन्थ डे आपको कुछ या कभी भी लंग्स में ऐसा लग रहा है कि इन्फेक्शन है, ड्राई कफ बहुत ज़्यादा है और ठसका लग रहा है, जैसा मैंने कहा सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो चेस्ट एक्सरे कराना चाहिए या सीटी स्कैन करा सकते हैं, H R C T scan. कई बार कोविड टेस्ट कराने के में भी निगेटिव आता है, सीआरपी बढ़ा हुआ आता है और लक्षण सारे कोविड जैसे होते हैं, तो यस वो फॉल्स निगेटिव रिपोर्ट हो सकती है। यदि आपको सारे लक्षण हैं तो अगेन आइसोलेशन में आ जाएं और उसकी जो ट्रीटमेंट हमने जिस तरीके से बताई है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके वो ट्रीटमेंट शुरू कर दें। अब करना क्या है और क्या नहीं करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। करने में मैंने बताया है आपको कोविड डाइट फॉलो करनी है, मेहनत ना करने वाले ऐसे जो प्राणायाम है या एक्सरसाइज है वो की जा सकती हैं, वॉक वगैरह जो है अपने टेरेस पर या अपने हॉल में या रूम में की जा सकती है और करनी चाहिए, लेकिन हैवी एक्सरसाइज नहीं करनी है। दूध, दही इनका सेवन नहीं करना है, दिन में सोना नहीं है, वसंत ऋतु चल रही है, कफ का प्रकोप और ज़्यादा होगा, इसलिए बचकर रहें, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये लगभग लगभग जो मुझे आज बताना था वो इम्पोर्टेंट बात हो गई है। और चिकित्सा में कफ स्थानानुपूर्वी इसका ध्यान रखना है, कफ को पकड़ कर रखना है, कफ की चिकित्सा ज़रूर करनी है। यदि कफ को आपने जीत लिया, कफ मतलब यहाँ पर म्यूकस है, कफ मतलब खांसी वाला कफ नहीं है, म्यूकस है। यदि म्यूकस को आपने जीत लिया जो आपके एल्वियोलाइज में जाके जमा हो रहा है, जिसके कारण ऑक्सीजन नहीं जा पा रही है, यदि आपने उसको ड्राई अप कर दिया, उसको आपने एक्सपेक्टोरेंट कर दिया, तो फिर आपको समस्या नहीं होगी और आपको निमोनिया डेवलप होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं, ना के बराबर रह जाते हैं। डाइट एंड ट्रीटमेंट दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, डरिए मत, डरने की ज़रूरत नहीं है। हम आपके साथ हैं, आप लोगों के लिए हैं। यदि आपको कोई समस्या है तो अपने नज़दीक के ayurved चिकित्सक के पास जा सकते हैं या ऑनलाइन कंसल्ट भी कर सकते हैं, जो भी आपके आसपास चिकित्सक हैं उनसे।